Hello friends, welcome to tricks 18। आज हम करने जा रहे हैं एक बुक का रिव्यू जो कि है mtg publication की 26 year AIIMS chapterwise solution। यानी कि ये वाली जो बुक है इसमें आपको प्रीवियस 26 ईयर में आए हुए जितने भी क्वेश्चंस हैं AIIMS के अंदर उनका सबका chapterwise solutions देखने को मिलने वाला है। जैसे कि यहाँ पर ईयर्स भी दिखाए हुए हैं कि जैसे 1994 से 2019 तक जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं AIIMS में वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। आज हम जिस बुक का रिव्यू करने जा रहे हैं वो तो है बायोलॉजी की, लेकिन यही बुक आपको केमिस्ट्री और फिजिक्स की भी मिल जाती है। तो जैसे ही हम इस बुक को ओपन करते हैं, इस बायोलॉजी वाली को, सबसे पहले आपको देखने को मिलता है कंटेंट। कंटेंट में सबसे ऊपर दिया हुआ है कि यहाँ पर आपको 2019 में जो भी पेपर आए हो दो सेट, उनका यहाँ पर सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। इसके बाद 38 चैप्टर्स हैं जो कि नीट का सिलेबस है। यहाँ पर इन्होंने 30 चैप्टर्स दिखाए हुए हैं। तो इन्होंने क्या किया हुआ है कि बहुत सारे चैप्टर कंबाइन कर दिए हुए हैं जिससे ये 30 हो गए। जैसे कि कुछ बुक में क्या होता है 38 से ज़्यादा मिलते हैं, उनमें एक चैप्टर के कंपार्टमेंट कर दिए जाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे चैप्टर को एक में मिला दिया गया है, कुछ चैप्टर है जिनको एक में ही कंबाइन कर दिया गया है। तो ऐसे कि इसलिए यहाँ पर 30 चैप्टर आपको देखने को मिल रहे हैं। ये था पूरा कंटेंट। कंटेंट के बाद आपको देखने को मिलता है कि जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो क्या है, कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आते हैं, यानी कि जो AIIMS का पेपर है उसका एक ओवरऑल इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। तो ये था कंटेंट और अबाउट दिया हुआ है। इसके बाद अगर हम बात करें तो आपको ये देखिए, जैसा कि कंटेंट में दिखाया हुआ है कि आपको मिलेगा 2019 का जो AIIMS का पेपर है उसका पूरा सोल्यूशन यहाँ पर दिया गया है। ये देखिए, सबसे पहले जो कंपार्टमेंट दिया गया है वो है MCQ and assertion reasons. तो यहाँ पर chapter wise बताया गया है कि किस चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन आया हुआ है। ये देखिए, ये यहाँ पर पूरे क्वेश्चंस दिए गए हैं, 120 क्वेश्चंस दिए गए हैं क्योंकि एक सेट में 60 एंड 2 सेट में 120 हो गए पूरे। इसके बाद जैसे ये पेपर के क्वेश्चंस ख़त्म होते हैं, इनके नीचे इनकी आंसर की एंड एट लास्ट पूरा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया गया है। ये 120 क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि 2019 के पेपर का है। इसके बाद अगर हम बात करें कि हमें इंडिविजुअल चैप्टर में क्या क्या देखने को मिलेगा, तो इंडिविजुअल चैप्टर में आपको देखिए ये वाली जो बुक है इसको कभी भी आप मेन बुक की तरह यूज़ नहीं कर सकते। इसका मतलब क्या है, मतलब कि अगर आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए बुक चाहिए, इस वाली बुक जो बुक है इसमें बहुत कम क्वेश्चंस दिए हुए हैं। जैसे कि आप इसी चैप्टर में देख लीजिए, सिर्फ 10 क्वेश्चंस दिए गए हैं। आप कभी भी इसे मेन बुक की तरह यूज़ नहीं कर सकते। मेन बुक में 50 to 100 questions लगभग कम से कम होने चाहिए, क्योंकि वो एक प्रैक्टिस बुक होती है, उसी से आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी होगी। इसको आप as a secondary book use कर सकते हैं, यानी कि आपके पास मेन बुक हो और फिर आप इसे लें तो सही है। तो हम बात करते हैं कि इंडिविजुअल चैप्टर में क्या क्या देखने को मिलेगा। तो इसके लिए हम एग्जांपल लेते हैं चैप्टर फर्स्ट जनरल बायोलॉजी। ये क्लास 11 का चैप्टर फर्स्ट है जिसे लिविंग वर्ल्ड कहते हैं, इन्होंने जनरल बायोलॉजी नाम दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको देखने को मिलता है जो कंपार्टमेंट वो है MCQ and assertion reasons वाला। ये देखिए यहाँ पर 10 क्वेश्चन है, इन्हीं के नीचे इनकी आंसर की है एंड एट लास्ट आपको यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है। एक और चैप्टर देखते हैं, चैप्टर सेकंड, ये भी क्लास 11 का है, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। यहाँ पर भी आपको सबसे पहले जो कॉर्नर देखने को मिलेगा या कंपार्टमेंट देखने को मिलेगा वो है MCQ and assertion reasons का। ये देखिए, इसके नीचे आपको देखने को मिलेगी इनकी आंसर की एंड एट लास्ट आपको देखने को मिलेगा इनका एक्सप्लेनेशन।
तो ये था पूरी बुक का रिव्यू। यहाँ पर होता है बुक का रिव्यू ख़त्म। इस बुक में आपको कोई भी सप्लीमेंट्री मटेरियल नहीं देखने को मिलेगा, काफ़ी छोटी बुक है। तभी मैं आपसे कह रहा हूँ कि ये बुक आप एज अ सेकेंडरी यूज़ कर सकते हैं, कभी भी मेन बुक की तरह यूज़ नहीं कर सकते। एंड एट लास्ट आप अगर ट्रिक्स 18 को टेलीग्राम पर ज्वाइन करना चाहें तो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thanks for watching this video.